भारत और साउथ अफ्रीका के बीच मंगलवार 4 अक्टूबर को तीन मैच की टी सीरीज का आखिरी मुकाबला खेला गया। इस मैच को उनचास रन से जीत साउथ अफ्रीका ने खुद को क्लीन स्वीप होने से बचा लिया है। तीन मैच की सीरीज के पहले दोनों मुकाबले जीतने की वजह से भारत ने सीरीज को दो एक से जीत लिया। सीरीज के तीसरे मुकाबले में हार के बाद ये पूछा जा रहा है कि आखिर वो क्या स्ट्रेटेजी रही जिसने Axar Patel से मैच में सिर्फ एक ही ओवर करवाया। इस चीज़ पर मैच के बाद भारतीय टीम के हेड कोच Rahul Dravid से भी सवाल पूछा गया, जिसके जवाब में Rahul Dravid ने बताया कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले उनकी टीम के लिए मैचअप करना कितना महत्वपूर्ण है। Rahul Dravid ने क्या कुछ कहा, आइए आपको बताते हैं। द्रविड़ ने इस मैच के बाद कहा, मैचअप्स हमारे लिए बेहद ज़रूरी हैं। सिर्फ किसी गेंदबाज की गुणवत्ता का समर्थन करने से ज़्यादा मैचअप का महत्व होता है। यह आप लोगों के लिए है कि आप अच्छे से इस चीज़ का रिसर्च करें और फिर देखें कि बाएं हाथ के बल्लेबाज के लेफ्ट आर्म स्पिन गेंदबाज के खिलाफ आंकड़े क्या बताते हैं। द्रविड़ ने आगे ये भी कहा, सिर्फ हम ही नहीं, बहुत सी टीम्स मैचअप का उपयोग करती हैं। मुझे यकीन है कि बहुत सी और भी टीम्स आंकड़ों को ज़रूर देखती होंगी। अगर आप इन नंबर्स पर ध्यान देंगे तो आपको कुछ जवाब ज़रूर मिलेगा। इसलिए मैं आप लोगों से यही निवेदन, यही विनती करता हूं कि इन नंबर्स को उतना ही ध्यान से देखें जितना कि हम देखते हैं। ये सारी बातें Rahul Dravid ने इसलिए भी कही क्योंकि Axar Patel के सामने साउथ अफ्रीका के वो बल्लेबाज बल्लेबाजी कर रहे थे जो कि बाएं हाथ के थे और अटैकिंग क्रिकेट खेल रहे थे। क्योंकि अगर मैच की बात करें तो Axar Patel ने इस मैच में सिर्फ एक ओवर गेंदबाजी की और तेरह रन दिए। तीसरे टी ट्वेंटी में जब मैदान पर साउथ अफ्रीका के लिए क्विंटन डिकॉक और rilee rossouw batting कर रहे थे तो Team India ने अक्षर का इस्तेमाल नहीं किया। इसकी वजह अक्षर के लेफ्टी बल्लेबाजों के खिलाफ आंकड़े रहे। अक्षर ने बाएं हाथ के बल्लेबाजों के खिलाफ नौ दशमलव पाँच तीन रन प्रति ओवर के हिसाब से रन लुटाए हैं, जो कि दाएं हाथ के बल्लेबाजों के मुकाबले अधिक है। Axar Patel को सीरीज के दूसरे टी ट्वेंटी में भी खूब मार पड़ी थी। उन्होंने अपने चार ओवर के कोटे में कुल तिरपन रन लुटाए थे। तीसरे टी ट्वेंटी की बात करें तो अश्विन भारत के लिए अकेले ऐसे गेंदबाज रहे जिन्होंने दस से कम रन की इकोनॉमी से मैच में रन दिए। अब हम यही उम्मीद करेंगे कि कम से कम ये जो भी आंकड़े, जो भी बातें देखने को मिली साउथ अफ्रीका के खिलाफ सीरीज में, वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में ना दिखे। वहां पर अश्विन ही नहीं, अक्षर और हमारे तमाम गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी करें और विरोधियों को रोक कर रखें। टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए हमारी टीम खास तैयारी कर रही है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का महा कवरेज आपको Lallantop Sports पर मिलेगा, तो हमारे चैनल को झट से सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको खेलों से जुड़ी और भी खबरें चाहिए, इंस्टेंट अपडेट्स चाहिए, तो हमारे चैनल पर वो भी आपको मिलेंगे। साथ ही साथ हम लोग फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी मौजूद है, वहां पर भी आपको खेलों से जुड़े इंस्टेंट अपडेट मिल जाते हैं, इसलिए झट से हमें वहां भी फॉलो और लाइक कर लीजिए। कैमरे के पीछे है आलिश, मेरा नाम है विपिन, देखते रहिए Lallantop Sports. शुक्रिया।